durg जिले के तीन सराफा व्यापारियों से धोखाधड़ी कर फरार आरोपी मनीष सोनी और धीरज सोनी जीजा साला को दुर्ग पुलिस ने कोंडागांव से गिरफ्तार कर न्यायिक रिमांड पर जेल भेज दिया है। अब कोतवाली पुलिस भी दो मामलों में आरोपियों को रिमांड में लेकर पूछताछ करेगी।
जिले के तीन सराफा व्यवसायियों से एक किलो छह सौ बावन ग्राम सोने के गहने हड़प लेने वाले आरोपी जीजा साला को एक अन्य मामले में पुलगांव पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। दोनों ही आरोपियों को गिरफ्तार कर पुलिस ने न्यायालय में पेश किया, जहां से उन्हें न्यायिक रिमांड पर भेजा गया है। अब कोतवाली पुलिस दो मामलों में आरोपियों को रिमांड में लेकर पूछताछ करेगी। पुलिस के मुताबिक आरोपी मनीष सोनी व उसके रिश्ते के साले धीरज सोनी के खिलाफ कोतवाली थाने में धारा 406, 420 के तहत अपराध पंजीबद्ध किया गया था। आरोपियों ने शाहजहां अली निवासी सदर बाजार durg, प्रामित धारा निवासी सदर बाजार durg एवं विजय सोनी गया नगर durg से मनीष सोनी निवासी ऋषभ ग्रीन सिटी तथा कोंडागांव निवासी धीरज सोनी ने पिछले लगभग एक वर्ष पूर्व से सोने के गहने लेकर बदले में शुद्ध सोना देने का वादा किया था। तीनों ही सराफा व्यवसायियों से आरोपियों ने लगभग एक करोड़ की धोखाधड़ी की थी। अपराध दर्ज होने के बाद से दोनों ही आरोपी फरार बताए जा रहे थे। इस संबंध में एडिशनल एसपी अभिषेक झा ने मीडिया के समक्ष जानकारी दी।
ये थाना कोतवाली durg का मामला है। यहाँ पे जो सराफा व्यापारी जो सोने चांदी का काम करते हैं, उन्होंने एक शिकायत की थी कि एक मनीष सोनी नामक व्यक्ति है जो आभूषण बनाने के नाम से एक सोना उनके पास जमा कराया था, लेकिन उनके द्वारा वो सोना वापस नहीं किया जा रहा है, ना ही आभूषण दिया जा रहा है और वो उनके द्वारा ना ही कोई कांटेक्ट किया जा रहा है और वो देने से इनकार करके वो फ़ोन बंद करके कहीं भाग गया है। तो इस शिकायत के आधार पर पुलिस ने इस मामला दर्ज किया था। 420 और 406 का मामला दर्ज है आईपीसी के तहत, चूँकि पुराना मामला था और पुलिस ने तत्काल इस पे कार्रवाई करते हुए, चूँकि इस आरोपी के खिलाफ थाना पुलगांव में भी एक मामला पूर्व से ही दर्ज था, तो उस आधार पे हम लोगों ने उसको कोंडागांव से अभी वो लाया है और उससे पूछताछ कर रहे हैं।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.